हिमाचल प्रदेश में लगातार पाँच दिन तक बारिश के बाद अब पिछले एक सप्ताह से धूप नहीं खिलने से बीमारी की आशंका के चलते किसानों के चेहरे मुरझा रहे हैं। किसानों ने जल्द धूप न निकलने के कारण गेहूँ व अन्य फसलों में पीलापन जैसे कुछ बीमारियों के होने की आशंका भी व्यक्त की है। वहीं मौसम की यही अटखेलियाँ आने वाले कुछ समय तक जारी रहने की संभावना भी जताई गई है। ऐसे में कृषि विभाग ने किसानों को अपने खेतों में पानी की निकासी बेहतर किए जाने के सुझाव दिए हैं। कृषि विभाग ने मौसम के कारण किसानों की चिंता दूर करने के लिए उन्हें फसलों में दो वैकल्पिक दवाओं के छिड़काव के भी निर्देश दिए हैं। जनवरी के पहले सप्ताह में लगातार पाँच से छह दिन तक बारिश होती रही। वहीं उसके बाद जनवरी के दूसरे सप्ताह तो बिना धूप के गुजर गया। नए साल के तीसरे सप्ताह की शुरुआत बिना धूप से ही हुई है। इसमें कोई दोराय नहीं है कि मौसम का ये अंदाज हिमाचल प्रदेश में पर्यटकों को अवश्य लुभा रहा है, लेकिन मौसम की इस अंदाज में प्रदेश से किसानों के चेहरों पर चिंता की लकीर खड़ी कर दी है। किसान मौसम की इस बेरुखी को देखकर परेशान है। प्रदेश के ऊना में किसान ऐसे मौसम को अपनी बेरुखी मान रहे हैं। किसानों का दावा है कि लगातार बारिश और फिर लगातार पिछले दिनों से धूप न निकलने के चलते फसलों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ रहा है। किसानों ने धूप नहीं निकलने के कारण गेहूँ सहित अन्य फसलों में पीलापन आदि कुछ अन्य बीमारियाँ पनपने की आशंका व्यक्त की है। किसानों ने फसल की बेहतरी के लिए धूप को बेहद जरूरी बताया।
इसका ऐसे है कि पहले तो बारिश चाहिए थी। बारिश चाहिए थी तो बारिश पड़ी है, सात आठ दिन बारिश पड़ी है, अब धूप नहीं निकल रही है। धूप चाहिए अब फ़सल को, हर फ़सल को सब जो किसान ने बीजा हुआ है, सबको धूप चाहिए, नहीं तो पीलिए की शिकायत हो रही है।
किन किन फसलों को पीले की शिकायत हो रही है?
गेहूँ को भी जो है लहसुन प्याज जो भी लगा रखा है, कोई बरसीन बीज रखा है, चटाला ढोरों के लिए तो उन सबको पीलिया पड़ रहा है। धूप निकल नहीं रही है।
तो बड़ी परेशानी हो रही है।
हाँ बहुत परेशानी हो रही है, बहुत ज़्यादा। धूप नहीं निकल रही है, धूप चाहिए फ़सल को।
तो धूप अगर नहीं निकलती कुछ दिनों में तो नुकसान हो सकता है।
पीलिया हाँ नुकसान हो सकता है, पीलिया पूरा ही फैला है फ़सल को।
सर ये बताएँ अभी काफ़ी दिनों से ठंडक है मौसम में और बारिश अभी काफ़ी दिन हुई है, उसके बाद अभी धूप नहीं निकली है, तो फसल को किस तरीके का असर पड़ेगा?
हाँ जी सर, ये धूप ना निकलने करके ना पीलिए की शिकायत कਣਕ को हो गई है। ये पीलिया पीलिया कਣਕ हो गई, पीली पीली हो गई है, इस करके ਖਾਦਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਣਕ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਠੰਡ ਕਰਕੇ ਨਾ। ਧੁੱਪ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਹੀ ਕਣਕ ਚਮਕੇਗੀ।
तो धूप बहुत ज़रूरी है।
हाँ, धूप का बहुत होना ज़रूरी है।
तो ये केवल जो गेहूं की फसल उसी पर इसका असर पड़ रहा है पीलिए का, या दूसरी फसलों पर भी इसका कोई असर?
हाँ, दूसरी फसलों पर भी पड़ रहा है, कोहरे का असर पड़ रहा है उनके तो। जैसे टमाटर है, टमाटर को पीला दे रही है, सारा कुछ हो रहा है। हाँ जी।
तो धूप बहुत ज़रूरी है अभी फ़िलहाल।
हाँ, धूप का होना ज़रूरी है।
अगर धूप कुछ दिन और नहीं निकलती है,
धूप नहीं होगी तो ਕਣਕ तो गई, ये तो ख़त्म होने वाली बात है।
वहीं किसानों की परेशानी और चिंता पर कृषि विभाग ने भी आंशिक रूप से सहमति जताई है, लेकिन विभाग ने गेहूँ और मौजूदा अन्य फसलों को सर्दी की फसल बताया। कृषि विभाग ने मौजूदा मौसम के मिजाज को देखते हुए सर्दी की इन फसलों के अच्छे विकास के लिए खेतों में पानी की निकासी बेहतर ढंग से किए जाने का सुझाव दिया। साथ ही विभाग ने पीलापन व अन्य बीमारियों से बचाव के लिए दो बार वैकल्पिक दवाइयों के छिड़काव के भी निर्देश दिए हैं।
क्या कहेंगे आप सर?
बिल्कुल आपने सही कहा, बिल्कुल ये चलो इस बार ये कि मौसम इस बार अच्छा बना हुआ है। पिछले साल देखेंगे आप तो ये महीना पूरा सूखा निकला था, लेकिन इस वर्ष क्या जनवरी में अच्छी बारिश हुई है और आज से अगले चार दिन भी बारिश के आसार हैं। लेकिन इस बार ये समस्या ये आएगी कि जो हमारी सब्जी वर्गीय जो फसलें हैं, जैसे टमाटर है, आलू है, प्याज है, लहसुन है, तो आपने देखा कि नब्बे परसेंट इसमें इस बार चांसेस हैं कि वो झुलसा रोग, जिसको हम अंग्रेजी में ब्लाइट कहते हैं, हिंदी में झुलसा कहते हैं, किसान झुलसा के नाम से इसको पहचानते हैं, तो वो रोग आने की संभावना पूरी बनी हुई है। तो मैं इसमें किसानों को ये हदायत दूँगा कि अपने खेतों में विज़िट करें, देखें खेतों में, और कम से कम एक प्रिवेंटिव स्प्रे जो है डाइथेन फोर्टी फाइव और साथ में उसमें बेविस्टिन मिला लें। बेविस्टिन आपने एक ग्राम प्रति एक लीटर, एक ग्राम बेविस्टिन एक लीटर पानी में डालना है पंप में, और डाइथेन फोर्टी फाइव आपने ढाई से तीन ग्राम एक लीटर पानी में, इस दोनों को मिला के घोल बनाएँ इसका, और एक प्रिवेंटिव स्प्रे इसको ज़रूर करें। ये जो है, ये जो दवाई का मिश्रण है, ये आपको झुलसा रोग से किसानों को बचाएगा। इसको आप प्याज में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लहसुन में भी इस्तेमाल करें, आलू में भी करें, और टमाटर की जो फसलें जो पनीरी दे रखी है उसमें करें। और रही बात जो दूसरी जो फसलें हैं, गोभी वर्गीय फसलें हैं, तो वो हमारी ठंड की फसलें हैं, उसमें किसानों को चिंता करने की कोई बात नहीं है। और रही बात गेहूँ की, गेहूँ में किसान ये ध्यान रखें कि गेहूँ भी ठंड की फसल है, तो उसमें भी कोई नुकसान होने की बात नहीं है। हाँ, पर जैसे बारिश हुई है तो किसान ये देखें कि पानी की निकासी अपने खेतों में ज़रूर करें। अगर जहाँ पे पानी की निकासी सही नहीं है तो वहाँ पे पीला पड़ने की संभावना पूरी बनी हुई है, तो वो खेत जो है पीले हो सकते हैं। वो मैंने कुछ खेत देखे भी हैं तो वहाँ पीलापन आया, तो वहाँ पे किसानों को चाहिए और निकासी निकालनी है फटाफट, और एक स्प्रे जो है खरपतवार नाशक की स्प्रे तो अभी कर दी है किसानों ने, उसके बाद कम से कम एक यूरिया की स्प्रे जो है उसकी करें, वो नैनो यूरिया ले सकते हैं, उसकी स्प्रे वो करें।
तो कोई कोई जागरूकता अभियान भी किसानों के लिए चलाया जा सकता है?
हाँ जी। <clears throat> हाँ, इसके लिए जैसे हमारे पास एक स्कीम है, उसमें जैसे हमारे पास कैंप है तो मैंने अपने जितने भी जो हमारे ब्लॉक में अधिकारी हैं उनको बोल रखा है कि आप कैंपों के माध्यम से किसानों को इसको अवगत कराएँ। मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, थ्रू एडवर्टीज़मेंट है, चैनल्स हैं, तो उससे भी हम किसानों को ये बता रहे हैं कि इस इन चीज़ों से इन इन चीज़ों से बचें और ये ये हिदायतें आपने पूरी करनी है। हाँ, जहाँ तक झुलसा की बात, अगर इस स्प्रे से बात नहीं बनती है तो किसानों को चाहिए रिडोमिल या साफ एक दवाई मिलती है, वो आपने एक से डेढ़ ग्राम एक लीटर पानी में डाल के स्प्रे करना है, तो वो उसको बीमारी को चेक कर देती है। तो ये किसान ज़रूर करें, तो मुझे लगता है कि शायद इस बार जो उनका फसल है अच्छी रहेगी, क्योंकि नमी अच्छी बनी हुई है, तो उसका फ़ायदा किसानों को मिलना चाहिए।